रफ्तार पर सवार अनुपुमा रुक जो सवाना ऐसे मत जाओ देखो अगर तुम्हें जाना ही होगा तो कल सुभा चली जाना मैं तुम्हें नहीं रुकूंगा लेकिन इतनी रात गए घर की बगू घर के बाहर जाए वो भी घर चोड़कर ऐसे सामान के साथ तो महा बाओजी को पता चल गया तो वो तो यह वेज़िती बरदाश्ट नहीं करपाएंगे और हम लोग कभी तुम्हारे डैट से नजरे नहीं मिला पाएंगे मेरी उर देखो अपने पापा की उर देखो बेटा एक बड़ देखो बेटा अपने पापा की उर प्लीस जा रहा है तो कल सुभा चली जा रहा है अपने पापा की उर देखो तातरी ठीक है सब ठीक है अब रादरबुआ कैसी है अभी भी रो रही है मैं जा की देख रहू एक बड़ अरे ने कोई फाज़ा नहीं है मैंने उसे नींग की गोली देकर सुला दिया है थोड़ा हराम करने थे उसे तू क्यों टेंशन ले रहा है सब ठीक है सच कहे रहूं मैं तू देखना सुबह तक वो पहली जैसी बली चंगी हो जाएगी मैंने आज तक रादाभुक को इतने गुस्षे में कभी नहीं देखा और क्या वज़ा है कि तीपक तीपक की वज़ा से ना जादाजी पर क्यों क्या पुरा है तीपक में वो कितना अच्छा लड़का है जादाजी तीपक बहुत अच्छा लड़का है और रादाभी बहुत अच्छी माँ है पर पर क्या दादाजी शायद आज रादा अपने पुराने जखमों के टीज को बरदाश नहीं कर पाई इसलिए यह सब कर बैठी जखमों कैसा जखमों है पुराने जखमों खर चोड़ यह वक्त पुरानी बातें करने का नहीं है राज बहुत होगी है जा तो सोचा और आराभ कर और सुन हो सके तो सुहाना को भी समझाने की कोशिश कर उस बच्चे को भी बहुत तकलीफ हुई होगी रादा की और से मैं माफि मांग दो उससे अरे दादा जी यह आप क्या कर रहे है रादा बुवा को भी तकलीफ हुई है ना मा की तरह प्यार दिया है उन्होंने मुझे उनको ऐसी हालत में नहीं देख सकता मैं आप चिंता मत कीजिए सब ठीक हो जाएगा मैं समझा दोगा सोवाना को अब चाहिए और सो जाएए कर दोगा कोशा है मैं समय वहाएए और सकता मैं समय जाएए आप दिवान लिए और भाइन, लिए लिए राम, रेखल पाइन मेन ने था यह अजया तो बता चला इतना सब कुछ हो गाया था पीचह्छ़ तो तुम्हे दिए घर चौड़ के जाने का फैसला लेलिया है? यहाँ पापा विए राधा से गलती हुई है पिछले कुछ दिनों समय देख था वो इपक को लेकिए कुछ जादा इभावु खो रही थी विए राधा वाधा से दूर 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 क्यों रहती है अब इस सवाल का जवाब तो मेरे पास नहीं है लेकिन अगर तुम रुख जाओ तो हो सकता है दिरे दिरे तुम्हे इन सवालों के जवाब खुद ही मिल जाए पर लब आप भी राधा वाधा के सपोर्टर है राधा वाधा दीपक के साथ नाय इनसाफी कर रही है और आप लोग छुपचाप खड़े देख रहे हैं समझ गई राधा वाधा जो करेगी वो आप लोगों की नजरों में ठीक है ने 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 देखो मैंने तो भी कहा कि राधा से गलती हुई है और मैं उसको बिल्कुल सिपोर्ट नहीं कर रहा हूँ लेकिन मैं यह चाहूँगा सवाना कि तुम राधा के बारे में भी जरा मतलब उसे समझने की थोड़ी कोशिश करो वो तो वो तो हर रोज अपने आप से ही लड़ रही है हर घड़ी वो एक ऐसे असमंजस में है ऐसे हालात में है कि वो और फिर उनी हालात में वो भावनाव में बहकर उसने यह गलती कर दी जो उसे नहीं करनी चाही थी लेकिन अब क्या करें कब तक वो अपने दुखों की सजा सहती रहेगी देखो मैं तो कहूंगा कि हो सके तो तुम उसकी गलती को माफ कर दो ऐसा करते हैं न जो भी हुआ उसे भूल जाते हैं क्या हो तुमने जवाब नहीं दिया मेरा जवाब चेंज नहीं होने वाल है मैं गर्चुड के जा रही हूँ अब ही और इसी वक्त पापा जारा एल्प कडी प्रीज मैं जा रही हूँ मैं जा रही हूँ पर जाने से पहले यह बोलना चाहती हूँ कि पर जाने के बाद आप लोग सब चुप है यह उससे भी ज्यादा गलत बात है लेकिन ऐसा नही है सोभाणा कि हम लोग दीपक से प्यार नहीं करते हैं अगर आप लोग उससे इतना ही प्यार करते तो उससे तना दूर-दूर क्यू रहते हैं अधेले कमर में बंद पड़ा रहता हूँ न किसी से जादा बात कर्ता हैं、 ना हसता हैं जाना साथ में खाना कहता है पापी ने कहा था ना के इस घर में सब को बराबर का दर्जा बिलता है भारवालों की ज्यादा वैल्यू है सब के राहे सीक्वल है तो यही लोचिक दीपक के केस में क्यूंनी अपलाय होता आ पर दीपक न ऐसा कर गया दिया है मैंने ऐसा क्या क्या कर दिया कि रादावालों मुझे तपड़ वारा बहुत भारी है एक मिनट कुछ साडिया निकाल लिए अब यह देखिए मिना ने मेरी साडी पर भी दाग लगा दिया उड़ा एक मिनट भी देखिए आने भी आने भी देखिए बढले भी देखिए वारा आने भी देखिए मैं सब्सक्राइब यह दिए लिए आप दिखागए किसे भी पर देखिए दाट को एक मिनिट एक मिनिट प्लीज सुहना तुम दाट को फोन मत करो पापा मैं इस घर में एक सेकंड के लिए और नहीं रुक सकती प्लीज मुझे बाहर पर जाने से मत रोकिये बाहर पर आपको मना करके आपकी इंसल्ट नहीं करना चाहते हूं सुहना सुहना रुक जाओ रुक जाओ बेटा रुक जाओ सुहना ऐसे मत जाओ देखो अगर तुम्हें जाना ही होगा तो कल सुभा चली जाना मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा लेकिन इतनी रात गए घर की बगू घर के बाहर जाए वो भी घर छोड़कर ऐसे सामान के साथ तो और अगर मा बावजी को पता चल गया तो वो तो यह वेजिती बरदाष्ट नहीं कर भाएंगे और हम लोग कभी तुम्हारे डैट से नजरे नहीं मिला पाएंगे मेरी उर देखो अपने पापा की उर देखो बेटा एक बार देखो बेटा अपने पापा की उर प्लीज जा रहा है तो कल सुभा चली जा रहा ओके जास्पी कुछ आप बोल रहे हैं मैं सुभा नहीं जाओंगी सुभा उटने में प्रब्लम होती है मुझे आफ्टर्णून में चली जाओंगी आफ्टर्नून में चली जाओंगी सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चानल को जाओंगी